Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
प्रदेश के कई जिलों में बुधवार को प्रशासनिक अधिकारियों ने मंडल कारा में छापेमारी की। इस दौरान कारा के सभी कक्षों की सघन तलाशी ली गई। इस क्रम में दोपहर 12 से 3 बजे के बीच पटना स्थित बेऊर जेल में भी पटना DM और एसएसपी के संयुक्त नेतृत्व में छापेमारी की गई। छापेमारी के दौरान बेऊर जेल के सभी कक्षों की सघन जांच की गई और इस दौरान मोकामा के विधायक और बाहुबली नेता Anant Singh के कक्ष में सिम कार्ड और बैटरी समेत Mobile बरामद की गई। Phone Number पर लिखी पर्ची भी बरामद। जानकारी के अनुसार Mobile के साथ कुछ दूरभाष संख्या लिखा हुआ कागज भी टीम को प्राप्त हुआ है। साथ ही विधायक के कक्ष में कुल नौ सेवादार पाए गए, जबकि प्रावधान के अनुसार सिर्फ दो सेवादार ही रखे जा सकते हैं। ऐसे में जिलाधिकारियों द्वारा शेष सात सेवादारों को विशेष कक्ष में भेजने के लिए संबंधित अधिकारी को निर्देश दिया गया है। साथ ही इन सेवादारों की पूरी जानकारी उपलब्ध कराने का काराधीक्षक को आदेश भी दिया गया है। इधर नियम कानून का पालन करने में लापरवाही बरतने के आरोप उक्त कक्ष के कक्षपाल को निलंबित करने का आदेश अधीक्षक मंडल कारा को दिया गया है। साथ ही कारा अधीक्षक को बिना देर किए अन्य दोषियों की जिम्मेदारी तय कर 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट उपलब्ध कराने का जिलाधिकारी की ओर से निर्देश द्वारा दिया गया है। मोकामा विधायक के सेल के अतिरिक्त बेऊर जेल के अन्य जगहों से कुल नौ हीटर स्प्रिंग पाए गए हैं, जिनको तुरंत जब्त कर लिया गया। ऐसे में जिलाधिकारी द्वारा उपस्थित पुलिस पदाधिकारी को दोषियों की पहचान कर प्राथमिकी दर्ज करने और सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। इधर छापेमारी के बाद जिलाधिकारी के आदेश के आलोक में तीन जेल वार्डन सुरेंद्र कुमार, वीरेंद्र कुमार और विकास चंद्र सिंह को निलंबित कर दिया गया। साथ ही सैप जवान गौरीशंकर को सेवा से बर्खास्त भी कर दिया गया। वहीं काराधीक्षक के इस पूरे मामले में स्पष्टीकरण की मांग जिलाधिकारी द्वारा की गई है। गौरतलब है कि छापेमारी दल में अनुमंडल पदाधिकारी पटना सदर, सहायक पुलिस अधीक्षक पटना सदर और अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी फुलवारी शरीफ की यहां पर उपस्थिति रही है। न्यूज रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.